एक बहुत बड़ी सेक्षिन का कहना है कि प्रिथ्वी पर ऐसे लोग मौझूद है जिनका काम ही है देशों के प्रेजिदेंट्स और प्राइमिनिस्टर्स का मुर्डर करना अगर वो देश वर्ल्ड बैंक और आईमिफ की प्राइविटाइजेशन पॉलिसी रूल्स और डेगलेशन को अकसेप्ट ना करे और इन लुगों को प्यार से और नफरत से खा़ जाता है एकनॉमिक हिट मैन तो क्या सच में हमारे देश के प्रधानमंत्री को और किसी भी प्रधानमंत्री और प्रेजिदेंट को हर वक्ष जान का खत्रा बना ता है आज इंडिया में पहली बार यूट्यूब के प्लाटफॉम पर ये बेहदी बड़ा खुलासा किया जा रहा है अब आपकी जिम्मेदारी है ये फैक्स हर भारतिय तक पहांचने चाहिए क्योंकि आज 2022 में ये बाते सब का जान लेना बेहद ही जरूरी हो चुका है अब आप ये ग्राफ ध्यान से देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट विडियो है 2016 में सरकार ने PSU's बेच कर 46,247 करोड उपीज रेज के और 2017 में अचानक 1,56,56 करोड उपीज 2018 में 84,972 करोड उपीज 2019 में 50,298 करोड उपीज 2020 में 32,845 करोड उपीज ये आपने कही न कही जरूर पड़ा होगा लेकिन सबसे बड़ा सवाल आखिर सरकार इन PSU's को बेच क्यों रही है जनता को समझाने के लिए एक धिसा पिटा सिंटेंस लाक ओफ टेकनिकल एबिलिटीज लोओ एफिशेंसी और पूर मैनेजमेंट के वज़े से ये PSU's बर्डन बन जाती है और जितना अमनी सरकार रेज करना चाहती है वो रेज नहीं हो पाता तो इसलिए PSU's में हिस्सेदारी बेची जाती है फिसकल डेफिसिट रेडक्शन ये वो तर्ख है जो आज तक जनता को बेचे जाते रहे हैं लेकिन अब आप ये शौकिंग डेटा देखे और ONGC के एक्जामपल से समझेए साल 2021 के पहले क्वाटर में ONGC ने 9000 करोड का प्रॉफिट किया तीसरे क्वाटर में 18000 करोड का प्रॉफिट और चौथे क्वाटर में लगभग 11000 करोड का प्रॉफिट यानि पूरे साल 2021 में ONGC का प्रॉफिट आया 44.13000 करोड जो साल 2020 में सिर्फ 11000 करोड था यानि 2020 के मुकाबले 4 गुना ज्यादा प्रॉफिट 2021 में एक्स्ट्रीम जंप इन प्रॉफिट इन फाक्ट ONGC इंडिया की सबसे ज्यादा प्रॉफिट मेकिंग PSU है उसके बाद भी सरकार ने 28 मार्च 2022 को ये डिसिजन लिया कि ONGC का 1.5% शेर बेच दिया जाएगा 3,000 करोड रॉपीस रेस करने के लिए सरकार के पहले ही ONGC में शेर होल्डिंग 60% ही है बहुत ही शॉकिंग डिसिजन सरकार का इन फाक यूएन एक्सपर्ट फिलिप अलस्चिन उनका कहना है कि यही सबसे बड़ी गड़बढ है कि प्रॉफिट मेकिंग PSU को भी प्राइविटाइज किया जा रहा है क्यूंकि कभी भी कॉर्पेट टास जिविडेंट से ज्यादा नहीं होने वाला तो आखे सरकार क्यों खुद को कमजोर कर रही है और अपने ही पेरो पर कुलहाडी मार रही है यह सरकार को कहीं से ओडर आते हैं जिससे सरकार को मजबूरी में फॉलो करना ही पड़ता है अब आप यह नेक्स शॉकिंग बात समझेए कि जो सरकारी कंपनी या सरकारी बैंक्स बेच कर मनी रेस किया जाता है यानि डिस इंवेस्टमेंट का मनी वा आखे जाता किधर है यह जाता है डीपैम यानि Department of Investment and Public Asset Management ठीक अब यह देखे 16 नवंबर 2020 डीपैम वाल्ड बैंक के साथ अग्रीमेंट साइन करता है कि अपसे वाल्ड बैंक एडवाइस करेगा डीपैम को यानि यह से समझेए भारत सरकार को किस PSU को कब और कितना मॉनेटाईज यानि डिस इंवेस्टमेंट करना है यानि प्राइवेट हातों में बेचना है कौन करेगा इडवाइस भारत सरकार को वाल्ड बैंक लीपैम के जरी और ये वाल्ड बैंक लगबख हर देश की सरकार के साथ कर रहा है दरसल वाल्ड बैंक और IMF और वाल्ड एकनोमिक फोरूम इनकी पॉलिसी जब आप पड़ोगे तो उनका काम ही है दुनिया को प्राइवेटाइज करना अब प्राइवेटाइजेशन बेटर है या नहीं ये हम एंड में देखेंगे पहले आप ये सब इंपॉर्टन बाते समझेए सबसे पहले वाल्ड बैंक एम है Poverty Reduction और वो होना चाहिए प्राइवेटाइजेशन के जरिये और वो किया जाता है वर्ल बैंक की 3rd और 4th आम IFC और मीगा के जरिये वर्ल बैंक अपनी वेबसेट पर लिखती है कि 1991 से 1994 के बीच 12,000 गर्मेंटल एंटर्राइजेशन को प्राइवेटाइज किया गया 1990 से 2003 के बीच 410 बिलिन डॉलर का प्राइवेटाइजेशन हुआ है In fact, अकेले साल 2006 में 105 बिलिन डॉलर का प्राइवेटाइजेशन हुआ है डेवलपिंग कंट्रीज में ये बहुत ही ज्यादा एक्स्ट्रीम नंबर्स है In fact, World Bank तो कहता है Education, Water, Banks ये सब ही प्राइवेट होने चाहिए World Bank के शब्दों में कहे तो There are virtually no limits to privatization दूसरा, World Economic Forum इसके बारे में आप सब जानते ही है Last video में आपने डीटेल में देखा था Wikipedia पर पढ़िये तो आपको clear हो जाएगा World Economic Forum एक non-governmental organization है जिसका काम ही lobbying है Lobying यानि की Corporates के हिसाब से Government की policies create करवाना और ये सारे decisions लिये जाते हैं उस mysterious Davos की meeting में In fact, World Economic Forum का कहना है कि वो 2030 तक The Great Reset लाना चाहते हैं जहां पर stakeholder capitalism होगा और लगभख सब कुछ private own करेंगे और दोस्तों ये सारे बहुत important concepts है अगर आपने हमारी पिछली दो वीडियोज नहीं देखी है ये और ये वाली तो आप हर हाल में देखे इस वीडियो के end में इन दोनों का link हमने लगा दिया है तीसरा IMF उसने अपनी e-library में clearly mention किया हुआ है कि वो अपने loan पर privatization condition लगाएगी credibility bonus की वज़े से credibility bonus यानि कि IMF को कहना है कि जब कोई देश उनसे loan लेता है तो वो देश investors की नजरों में safe हो जाता है यानि उस देश का credit score अच्छा हो जाता है तो बदले में देश को IMF की policies माननी पड़ेंगी अब क्योंकि IMF ने उनका credit score इंप्रूफ कर दिया है loan देकर तो यहां से थोपी जाती है प्राइविटाइजेशन की policies credibility bonus के बदले में आप ये एक example देखे 2018 में IMF ने government को warning दी थी और कहा था कि जल्द ही banks को प्राइविटाइज कर लो और रिपोर्ट निकाली कि privatization will take care of the governance issue और आज banks privatization आपकी आँखों के सामने शुरू हो चुकि है banks करमचारियों की protest शुरू हो चुकि है और ये privatization आज हर सेक्टर में हो रहा है जैसे water, education, infrastructure, defense government के कंधों से World Bank, IMF और World Economic Forum पब्लिक पर गोलिया चलाते है और जनता सरकार की पुतले जलाती है क्योंकि जनता को लगता है decision सरकार ले रही है लेकिन अधिकता decision treaties, agreements और M.E.U.s के जरिए देशों पर थोपे जाते है क्योंकि capitalism के model में government के मजबूरी होती है loan लेना क्योंकि सरकार और जनता के दिमाग में भरा गया है कि deficit budget ही वनाना चाहिए development को push करने के लिए और as a result international organizations अपनी policies थोप पाते हैं ये जो तीन organizations आपने देखी इनके main aims में से एक बहुत बड़ा एम है ज्यादा से ज्यादा दुनिया privatize हो जाए जिसके थूँ वो बोलते है the great reset आएगा जिसका motto है you will own nothing and you will be happy by 2030 जिसमें वो दुनिया को पूरा privatize करने की planning समझा रहे है और अब आता है सबसे important सवाल आप ध्यान से समझना अगर हमारे देश की सरकार इनकी बात ना माने और मना कर दे कि हम world bank तुम्हारी policies मानना तो दूर हम loan भी नहीं ले रहे तुमसे क्या पता कोई देश ऐसे develop हो पाए कि उसे उधार मांगने की जरुरत ही ना पड़े यानि completely आत्मनिर्भर हो तो फिर क्या होगा क्योंकि अगर ऐसा देशों ने किया तो ये international organizations तो बहुत ही weak हो जाएगी इसका जवाब बहुत ही अजीब और डरावना है जॉन परकिंस जो कि एक economic hitman रहे चुके है जिनका काम होता है किसी भी हालत में देशों पर loan चिपकाना ताकि देश डेट ट्राप में फस सके और अगर कोई प्रेजिडेंट या प्राइम निस्टर लोन लेने से मना कर दे तो उस नेता का मर्डर कर दिया जाए जी हां, मर्डर ये सुनने में अजीब लग सकता है किसी को लिकिने बाद जॉन परकिंस जो खुद एक एक एकनोमिक हिटमन रह चुके है वो अपनी बुक में लिखते हैं Thank you I stood in front of the Shah of Iran the presidents of Indonesia, Ecuador, Panama members of the Royal House of Saudi Arabia and I've said something like in this hand I have millions of dollars for you and your friends if you play our game in this hand I have a gun in case you decide not to लिकिन क्या पता जॉन परकिंस शूटे हो है ना ऐसे ही थोड़ी किसी के भी नेता का मर्डर कर देंगे है ना तो आप ये देखिए USA और इस्राइल पूरी दुनिया में अकेले ऐसे दो देश है जहां गवर्मेंट की ओफिशिल पॉलिसी का हिस्सा है असैसिनेशन जिसे टागिटेट किलिंग भी कहा जाता है जी हाँ ये गवर्मेंट की पॉलिसी का हिस्सा है आप यूएस कोड फिफ्टी इसके अंडर ये सब पढ़ सकते हैं अब नेक्स आप ये देखे ये देखें जिससे पूरी दुनिया को फाइनली स्पष्ट हो गया है कि हां यूएस से एकनॉमिक हिटमैन को हायर और ट्रेन करती है जिसका काम होता है कि अगर कोई भी देश की सरकार पॉलिसीज के अगेंस जाए तो उसका असैसिनेशन किया जाएगा परकिन्स कहते हैं कि लिब्या के गदाफी के साथ भी हम लोगों ने ठीक यही किया दरसल लिब्या के पास बहुत ज्यादा गोल्ड और आयल था जिससे लिब्या इनके कंट्रोल से बहार जा रहा था और सबसे बड़ा इश्यू लिब्या के बैंक में 100% गवर्मेंट के ओन के लिए जो गोल्ड और पेट्रोल से बैक थी और ये इन इंटरनाशनल और और वर्ल बैंक को निश्चेत ही धरशाई कर देती ये एलीट्स जान चुके थे 20 ओक्टबर 2011 गदाफी का मर्डर हो गया और उनके आखरी शब थे कि यूएस की कॉंस्पिरेसी ने मुझे मारा है एक्विदर और पनामा भी एक्स्ट्रीमी सेल्फ डिपेंडेंट होते जा रहे थे नई ओई फील्ड इसकवरीज की वज़े से और इस वज़े से वो इंटरनाशनल और और प्रेजेशन की थोपी पॉलिसी जैसे की प्राइटरो डॉलर इन डील्स को एक्सेप्ट नहीं कर और जॉन परकिंस कहते हैं कि इस वज़े से इन जोनों प्रेजिदेंट्स का मिस्टीरियस प्लेन क्राश के तुरू असाइसिनेशन कराया गया तो क्या इंडिया के हेड्स के साथ भी यह होना संभव है दोस्तों भारत बहुत पावरफुल देश है डेफिनेटली इंडिया की लीडर्स के साथ यह करना बहुत मुश्किल है क्योंकि अगर ऐसा कोई इविंट हुआ तो यह वर्ल्ड बॉर्ड के लिए ट्रिगर नहीं है इन फैक्ट आप जानकर हैरान होंगे कि कुछ टेकेट्स पहले जब इंडिया इतना पावरफुल नहीं था तो कुछ एक्सपर्ट्स के साब से इस हिट लिस्ट में जवाहालान लहरू का भी नाम शामिल था लेकिन आज 2022 में डाइनमिक्स बिलकुल बदल चुके है और अब इनका बहुत बड़ा हत्यार हो चुका है लॉबिंग और साइकलोजिकल वॉर्फेर मीडिया के मदद से अपनी पसंद की सरकार खड़ी करना और गिराना जिसका असला और बारूद आपके हातों में रखे हुए मोबाइल फोन्स है नेक्स टाइम आप जब किसी भी सरकार को कोई अजीब डिसिजिन लेते हुए देखते हैं तो उसे इंटरनाशनल लेवल पर चल रहे बिग पिच्चर के साथ देखेगा आप ये दोनों वीडियो ज़रूर देखें बहुत ही इंपोर्टन्ट है कि आप ये जान लें कि सारा सिस्टेम मारकेट चल के से रहा है आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिए